Hello everyone, welcome to agriculture Adda 24/7। Agriculture Adda 24/7 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। और आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग आ, पढ़ने वाले हैं cherry. क्या पढ़ने वाले हैं? थंबनेल में आपने देख लिया होगा कि आज हम लोग cherry पढ़ने वाले हैं। cherry की क्रॉप है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्रॉप और आज हम लोग देखते हैं। ठीक है बच्चे, चलिए वेरी गुड इवनिंग। चलिए शुरू करते हैं। तो देखते हैं जिन बच्चों ने agriculture adda247 का ऐप नहीं डाउनलोड किया है वो लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं और आप एग्रीकल्चर सेक्शन में जाके वहाँ पे डेली क्विज का जो सेक्शन होता है उस डेली क्विज के सेक्शन में जाके आप वहाँ पे क्विज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, अपनी क्लास के बारे में देखते हैं। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग cherry पढ़ने वाले हैं। क्या cherry पढ़ने वाले हैं? कल आपकी क्लास नहीं हो पाई थी शाम को, कुछ यूट्यूब पे टेक्निकल ग्लिच आ गए थे जिसकी वजह से लाइव स्ट्रीमिंग नहीं हो पाई थी। इस वजह से आपकी कल की क्लास को कैंसिल करना पड़ा था और आज हम लोग अपनी क्लास के साथ फिर यहाँ पे उपस्थित हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं किसकी? cherry की बात करते हैं, यानी कि cherry की क्रॉप की बात करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्रॉप आपकी होती है। ठीक है, देखिए फैमिली की बात करें तो फैमिली जो आपकी है cherry की वो है रोजेसी, और जीनस और स्पीसीज की बात करें तो जीनस है प्रूनस और स्पीसीज है एवियम। तो जो साइंटिफिक नेम हुआ वो साइंटिफिक नेम आपका हुआ प्रूनस एवियम। क्या? Prunus avium. Very good evening Swati. चलिए आगे देखते हैं कि जो इसका साइंटिफिक नेम बना वो बना आपका प्रूनस एवियम। क्या बना? Prunus avium. ठीक है बच्चे, चलिए क्या बना? प्रूनस एवियम बना। यहां तक चीजें क्लियर हैं। अब आगे बात करते हैं क्रोमोसोम नंबर की। तो जो बेसिक क्रोमोसोम नंबर हैं वो होते हैं 8 और जो सोमैटिक क्रोमोसोम नंबर होते हैं वो होते हैं 16। क्या? बेसिक क्रोमोसोम नंबर होते हैं 8 और सोमैटिक क्रोमोसोम नंबर यानी कि जिसमें 2n की बात करता है वो कितने हैं? वो हैं आपके 16। यहां तक चीजें क्लियर हैं बच्चे? यहां तक चीजें क्लियर हैं? चलिए अगर यहां तक चीजें क्लियर हैं तो अब हम लोग चलते हैं आगे और आगे हम लोग देखते हैं कि आगे क्या है। बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। किसकी? cherry के इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। कुछ cherry के बारे में बात कर लेते हैं। कह रहा cherry occupy important position among temperate fruits all above the world. कह रहा है कि जो टेम्परेट फ्रूट्स हैं उनमें से जो cherry है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कैसे? टेम्परेट फ्रूट्स में जो cherry है वो आपकी पूरे वर्ल्ड में काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रूट्स में काउंट की जाती है। फिर कह रहा है कि the cultivated cherries are divided into two main group.
कह रहा है कि जो आपकी कल्टीवेटेड cherry है, कौन सी, ये जो cherry क्रॉप है, ठीक है, ये आपकी दो मेन भागों में डिवाइड है, यानी कि दो मेन ग्रुप्स में डिवाइड है। कितने? दो मेन ग्रुप्स में डिवाइड है। पहला ग्रुप है जो इसका, उसको कहते हैं स्वीट cherry और दूसरा जो है उसको कहते हैं सावर cherry. कौन सा? स्वीट और सावर, ठीक है। चलिए, वेरी गुड इवनिंग शबनम। चलिए बच्चे, ठीक है, तो ये आपका क्या है, स्वीट और सावर दो टाइप की होती हैं। स्वीट cherry का साइंटिफिक नेम है प्रूनस एवियम और सावर cherry का होता है प्रूनस सिरेसस। इस बात को आप ध्यान रखेंगे क्योंकि cherry आपकी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी सीधे-सीधे इसके क्या पूछ लेता है, सीधे-सीधे इसके आपसे बोटेनिकल नेम वगैरह पूछ लेता है, ठीक है। चलिए, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए, यहाँ तक अगर चीज़ें क्लियर हैं तो आगे चलते हैं। अब बात करते हैं, कह रहा है the sweet cherry is mainly used for table purpose and sour cherry is for processing. कह रहा है कि जो स्वीट cherry होती है उसको हम लोग टेबल पर्पस के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। क्या? टेबल पर्पस के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, और जो सावर cherry है उसको हम लोग प्रोसेसिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। फिर आगे कह रहा है कि cherries are rich in protein. Cherry जो होती है वो प्रोटीन में रिच होती हैं, शुगर में रिच होती हैं, पोटेशियम होता है, कैल्शियम, आयरन और जिंक, यानी कि बहुत सारे मिनरल्स को क्या करती हैं, बहुत सारे मिनरल्स को कैरी करती हैं, ठीक है। यानी कि जो इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स की अगर बात की जाए न्यूट्रिएंट्स के स्टेटस में, तो बहुत सारे मिनरल्स को रखती हैं। Sweet cherries are believed to have originated between in area between Black and Caspian Sea in southern Europe. कह रहा है कि जो आपका cherry है इसका जो ओरिजिन प्लेस है, क्या जो cherry है उसका जो ओरिजिन प्लेस है वो आपका कैसा है, वो आपका ब्लैक सी और कैस्पियन सी, कौन सा, ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच में, कैस्पियन सी का जो बीच वाला क्षेत्र है वहां पे इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है, ठीक है। टेबल पर्पस की मतलब होता है बच्चा, टेबल पर्पस का मतलब है कि जब कोई फ्रूट जैसे ही प्लांट से आपने हार्वेस्ट किया, बिना कुकिंग के, बिना किसी उसके, आप ऐसे ही कंज्यूम करते हैं, यानी कि आप ऐसे ही खा लेते हैं, उसको कहते हैं टेबल पर्पज, ठीक है। चलिए क्या कहते हैं, उसको कहते हैं टेबल पर्पज, यानी कि आपने प्लांट से फ्रूट तोड़ा और उसको बिना पकाए, यानी कि फ्रूट को वैसे ही पकाने की जरूरत नहीं पड़ती है, तो आपने बिना कुछ किए, बिना कोई चीज़ किए आपने ऐसे ही कंज्यूम कर लिया, उसको कहते हैं टेबल पर्पज, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि टेबल पर्पज किसको कहते हैं, ठीक है। चलिए, तो जो ब्लैक सी और कैस्पियन सी वाला क्षेत्र है कहाँ पे, साउदर्न यूरोप में, वहां पे इसका मूल स्थान पाया जाता है। तो अगर आपको यूरोप भी लिखा मिले तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ठीक है बच्चे, चलिए आगे चलते हैं। ये है आपका cherry का फ्रूट। आपको देखने में अच्छा लग रहा होगा, कैसा देखने में बहुत अच्छा लग रहा होगा। ये देखो छोटे छोटे फ्रूट्स आपको दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, ठीक है। और एक बंदा इसको क्या हार्वेस्ट भी कर रहा है, यानी कि इसको तोड़ भी रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ तक चीजें क्लियर हैं, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं, क्या अब चलते हैं आगे, आगे चलते हैं और आगे देखते हैं अपनी क्रॉप, आगे डिस्कस करते हैं। देखो बच्चों, आपको पता है कि हम लोग रैपिड फायर की सीरीज चला रहे हैं। क्या रैपिड फायर की सीरीज चला रहे हैं, यहाँ पे हम लोग जो भी यहाँ पे पढ़ते हैं वो सारा एमसीक्यू का डिस्कशन करते हैं। क्या रैपिड फायर एमसीक्यूज का डिस्कशन करते हैं सुबह 11 बजे। कितने बजे? सुबह 11 बजे। तो आप लोग वहाँ पे अगर आपको एमसीक्यू की प्रैक्टिस करनी है तो आप लोग 11 बजे आया करिए। सुबह 11 बजे हम लोग वाईटी पर मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे एमसीक्यूज कराते हैं। वैसे तो बेसिकली हम लोग आईबीपीएस के हिसाब से करा रहे हैं, लेकिन आप लोग भी वहाँ पे जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए, वेरी गुड इवनिंग सुष्मिता, ठीक है। आगे चलते हैं, क्लाइमेट और सॉइल की बात करते हैं। किसके? cherry के क्लाइमेट और सॉइल की बात करते हैं। क्या क्लाइमेट और सॉइल की बात करते हैं? कह रहा sweet cherry requires cool climate. जो आपकी स्वीट cherry है जिसको प्रूनस एवियम कहते हैं, क्या कहते हैं? प्रूनस एवियम कहते हैं, वो आपकी कूल क्लाइमेट को प्रेफर्ड करती है। Is is grown successfully in areas between 2000 to 2700 metre. यानी कि जो कह रहा है कि ये जो आपका है ये आपका 2000 से लेके 2700 मीटर तक होता है। Vitamin C more fruit crop sir, नहीं बच्चा, ये वो विटामिन सी वाली नहीं है cherry. उस cherry का नाम है बारबेडोस cherry. क्या? बारबेडोस cherry, ठीक है। वो cherry और ये cherry अलग है बच्चे, कंफ्यूज मत होइएगा। वो होती है बारबेडोस cherry, वो बारबेडोस cherry होती है और ये cherry है, ये आपकी टेम्परेट क्रॉप है। कैसी? ये टेम्परेट क्रॉप है, उसका नाम है बारबेडोस cherry और ये है केवल cherry, ठीक है। दोनों के साइंटिफिक नेम अलग हैं, दोनों की सारी चीजें अलग हैं। इसमें सबसे ज्यादा विटामिन सी पाई जाती है, किसमें? इस बारबेडोस cherry में विटामिन सी सबसे ज्यादा पाई जाती है बच्चे। हाँ देखो सुस्मिता ने लिखा है बारबेडोस cherry, ठीक है बच्चे। और ये cherry आपकी टेम्परेट क्रॉप वाली है, दोनों अलग अलग हैं, कंफ्यूज मत होइएगा, शुरुआत में बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है, ठीक है।
स्वाति कह रहे हैं सर यूपी कैटेट के बेस पर एमसीक्यू प्रिपेयर कैसे करें? बच्चा एमसीक्यू के लिए मैंने आपको बताया कि सुबह आप 11 बजे आइए, 11 एएम पे, वहाँ पे हम लोग एमसीक्यू ही कराते हैं। आप किसी भी agriculture के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, आपके सब में वो काम आएंगे, ठीक है। सीधे सीधे क्वेश्चंस आपके एमसीक्यू से आएंगे, ठीक है। horticulture का हम सुबह 11 बजे करते हैं आधे घंटे के लिए, ठीक है। चलिए आप वहाँ पे एक बार आइए, देखिए, वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा आपको यूपी कैटेट की क्लास में, ठीक है। चलिए तो उसके बाद कह रहा है रिक्वायर्स 1000 टू 1500, यानी कि 1000 से लेके 1500 घंटे। कितना चिलिंग रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए कितना टाइम चाहिए होता है? 1000 से लेके 1500 घंटे इसका चिलिंग पीरियड है। और अगर देखा जाए तो जितने भी ज़्यादातर आपके जो फ्रूट क्रॉप हैं टेम्परेट रीजन वाले, उनमें से सबसे ज़्यादा चिलिंग रिक्वायरमेंट लगभग लगभग इसी का होता है, ठीक है। ड्यूरिंग विंटर्स कह रहा cherry blossom is very sensitive to spring frost, therefore frost free sites of hill slope and valley areas with an drainage of cold air are preferred. कह रहा है कि जो इसके फ्लावर होते हैं, किसके, cherry के जो फ्लावर होते हैं वो कैसे होते हैं, वो बहुत सेंसिटिव होते हैं। कैसे? बहुत सेंसिटिव होते हैं। और कैसे? स्प्रिंग फ्रॉस्ट के लिए, यानी कि अगर वहां पे फ्रॉस्ट की समस्या आएगी तो आपकी प्रॉब्लम, आपकी क्रॉप को क्या होगा, आपकी क्रॉप को समस्या होगी। इसलिए या ये प्लांट्स जब लगाए जाते हैं तो ऐसी लोकेशन को चूज किया जाता है जो फ्रॉस्ट, फ्रॉस्ट फ्री हिल्स हो, यानी कि ऐसे पहाड़ जहां पे पाला कम पड़ता है। कह रहा since southern and south western aspect are warmer, they should be selected for cultivation at lower elevation. कह रहा है कि साउदर्न और southern western aspect are warmer, यानी कि पहाड़, ऐसे पहाड़ जो कैसे, जिनका ढलान साउदर्न या साउथ वेस्टर्न की तरफ होता है, तो जब साउदर्न और साउथ वेस्टर्न की तरफ होगा तो वहां पे सनलाइट डायरेक्टली नहीं आएगी, ठीक है। तो वहां पे क्या, वहां पे वो नहीं आएगा, थोड़ा माफ करना, वहां पे सनलाइट सीधी आएगी, साउथ वाले रीजन में सीधी सनलाइट आती है, ठीक है। तो वहां पे क्या होगा, थोड़ा सा गर्म होते हैं वो एरिए, और वहां पे आपकी इसकी क्रॉप क्लाइमेट क्या होती है, selected, not to be selected for, not to be selected for cultivation at lower elevation, यानी कि जो लोअर यानी कि नीची जगह हैं, नीची पहाड़ियां हैं, वहां पे इसका सिलेक्शन नहीं करते हैं, ठीक है। यहां तक चीजें क्लियर हैं। चलिए आगे चलते हैं, आगे और बात करते हैं उसी क्लाइमेट और सॉइल में। कह रहा generally north east and north west aspect are more suitable for cherry cultivation. तो जो सुटेबल हैं कौन से, जो पहाड़ होते हैं उस पहाड़ का जो स्लोप होता है वो नॉर्थ वेस्ट हो या नॉर्थ ईस्ट हो, इस पे क्या रहेगा, ये वाला जो स्लोप रहेगा, ये वाला जो रहेगा, उस पे आपका क्या होगा, cherry कल्टीवेशन सबसे बढ़िया होता है, ठीक है।
चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। उसके बाद कह रहा है an annual rainfall 100 to 120 centimetre well distributed throughout the year is desirable for high rainfall during flowering result in heavy blossom wilt. कह रहा है कि नॉर्मली 120, 100 से लेके 120 सेंटीमीटर तक रेनफॉल सफिशिएंट होता है, लेकिन अगर यही रेनफॉल आपका फ्लावरिंग के समय यानी कि फूल आने के समय आपका हो जाता है तो क्या हो जाता है, उस टाइम पे अगर आपकी फ्लावरिंग आती है, फ्लावरिंग के समय अगर रेनफॉल होती है तो क्या हो जाता है, तो जो फ्लावरिंग है उनमें एक ब्लॉसम विल्ट एक डिजीज होती है, वो ब्लॉसम विल्टिंग की डिजीज लग जाती है। ठीक है, क्या ब्लॉसम विल्टिंग की डिजीज लग जाती है। ठीक है बच्चे, यहां तक चीजें क्लियर हैं। कह रहा है well drained deep sandy loam soil with pH 6.5 to 7 which can hold moisture during summer and are most suitable. कह रहा है जो तापमान, जो पीएच चाहिए, कितना जो पीएच चाहिए वो साढ़े छः से लेके सात पीएच होना चाहिए। साढ़े छः से सात का पीएच बहुत सफिशियंट होता है किसके लिए, आपके cherry के कल्टीवेशन के लिए। कह रहा the cherry plant is very sensitive to warmer logging, water logging and therefore so heavy soil should be avoided. कह रहा है कि जो cherry के प्लांट्स हैं वो कैसे होते हैं, वो वाटर लॉगिंग के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से वहाँ पे ऐसी जो आपकी सॉइल है वहाँ पे वाटर लॉगिंग की समस्या नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं वैरायटीज़ की। किसकी वैरायटीज़ की बात करते हैं। इसको दो ग्रुप में बांटा गया, इसकी वैरायटीज़ को किसके दो ग्रुप में बांटा गया है। एक है आपका हर्ट ग्रुप और दूसरा है आपका बाइगेरू ग्रुप। कौन सा हर्ट ग्रुप में देखो कौन कौन सी आती हैं। हर्ट ग्रुप में आपकी आती हैं फ्रूट इज हार्ट शेप्ड। कैसा, जो हर्ट ग्रुप में वैरायटी आती हैं उनके जो फल होते हैं वो हार्ट शेप के होते हैं। कैसे हार्ट शेप आप समझ ही गए होंगे कैसे होते हैं, हार्ट शेप के होते हैं। ठीक है, कह रहा having soft and tender flesh, soft होते हैं और टेंडर होते हैं यानी कि मुलायम होते हैं। ठीक है, आगे कह रहा है colour of fruit varies from dark with reddish. कैसा colour varies from dark with reddish juice to light colour with colourless juice. कह रहा है कि इसका जो जूस होता है यानी कि जो फ्रूट हैं वो डार्क कलर के होते हैं, रेडिश कलर के होते हैं, यानी कि जब इनसे आप जूस निकालेंगे तो कैसे होते हैं, reddish juice to light coloured with colourless, यानी कि कलरलेस भी हो जाता है, लाइट कलर्ड भी होता है, इस टाइप के इसमें जूस होते हैं। देखते हैं कौन कौन सी आपकी इसमें वैरायटी आती है। पहली है आपकी वैरायटी रेड हार्ट, दूसरी है आपकी black heart, are important varieties of this group.
तो दो सबसे फेमस वैरायटी हैं किसकी? हार्ट ग्रुप की। कौन कौन सी? रेड हार्ट और उसके साथ साथ ब्लैक हार्ट। कौन सी? रेड हार्ट और ब्लैक हार्ट। यहाँ तक चीज़ें हैं क्लियर बच्चे? जल्दी से कमेंट करके बताओ कि यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। उसके बाद दूसरा ग्रुप है बाइगेरियू ग्रुप। इसमें कह रहा है फ्रूट आर राउंडिस, यानी कि इसके जो फल होते हैं वो कैसे होते हैं? गोलाकार होते हैं। कैसे होते हैं? गोलाकार होते हैं। Colour of fruit and juice varies from dark to light red. कह रहा है इसका जो कलर है या जूस का जो कलर होगा वो लाइट रेड होगा। कैसा? डार्क से लेके लाइट रेड तक। इसमें कौन कौन सी वैरायटी आती हैं? इसमें सैम, समिट, सू, उसके बाद Sunburst, Lapins, compact Stella and hybrid thirteen, thirteen to seventeen to fourteen, ठीक है। एंड ये उसका नाम है, ये गलत टाइप हो गया है, क्या गलत टाइप हो गया है। कह रहा है there are these are new promising variety. क्या? These are new promising variety, ठीक है। कौन कौन सी? सैम, समिट, सुई, सनबर्स्ट, लैपेंस, कॉम्पैक्ट स्टेला एंड, ठीक है, and hybrids are new promising variety. ये कैसी हैं? ये सब इसकी नई इंपॉर्टेंट वैरायटीज हैं, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, कुछ ही वैरायटी फेमस हैं। मालूम है आपको cherry की वगैरह ज़्यादातर वैरायटीज नहीं पूछी जाती हैं, लेकिन कहीं कहीं अब पूछने लगे हैं क्योंकि इतना ज़्यादा वो हो गया है, अब क्वेश्चंस हाइपोथेटिकली भी बनने लगे हैं, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं रूट स्टॉक की। किसकी? रूट स्टॉक की बात करते हैं। कौन कौन सा रूट स्टॉक इस्तेमाल किए जाते हैं, उन रूट स्टॉक की बात कर लेते हैं। कह रहा seedling root stock of cherry are Paja. Paja काफी फेमस रूट स्टॉक है cherry का। किसका? cherry का जो फेमस रूट स्टॉक है वो है पाजा, इस जिसका नाम है प्रूनस सेरेसॉइड्स। क्या नाम है? प्रूनस सेरेसॉइड्स इसका नाम है। और दूसरा है आपका बर्ड cherry. कौन सा? दूसरा है आपका बर्ड cherry जिसका नाम है प्रूनस पैडुम। क्या नाम है? प्रूनस पैडुम। और उसके बाद आपका आता है महलाब और मजार्ड। क्या? महलाब और मजार्ड, ये काफी फेमस रूट स्टॉक हैं जो सीडलिंग रूट स्टॉक्स में काउंट होते हैं। कैसे? सीडलिंग रूट स्टॉक्स में काउंट होते हैं। उसके बाद कुछ क्लोनल रूट स्टॉक हैं। कौन कौन से क्लोनल रूट स्टॉक हैं ये भी देख लेते हैं। कह रहा clonal root stocks recommended for raising its plants as a tree on Paja Shows symptoms of delayed incompatibility. कह रहा है कि अगर आप कुछ प्लांट्स को किस पे, अगर आप प्लांट्स को पाजा पे ग्रो कराएंगे, यानी कि पाजा रूट स्टॉक्स पे अगर आप ग्रो कराएंगे तो क्या होगा, इस पे डिलेड इनकम्पैटिबिलिटी शो होती है। इनकम्पैटिबिलिटी हम आपको बता चुके हैं कि जब क्या होता है, जब कोई ग्राफ्ट अपने रूट स्टॉक्स पे सही सुटेबल नहीं बैठती है उसको बोलते हैं इनकम्पैटिबिलिटी। ठीक है, तो ये डिलेड इनकम्पैटिबिलिटी है, यानी कि ग्रोथ बहुत अच्छी नहीं आती है। ठीक है, तब हम क्या करते हैं, क्लोनल रूट स्टॉक्स का इस्तेमाल करते हैं। जो क्लोनल रूट स्टॉक हैं आपके कोल्ट, गाइजेला और चार्जर एस एल चौंसठ एंड मजार्ड और एफ ट्वेल्व अपान वन। ये क्या है, मजार्ड एफ ट्वेल्व अपान वन, ये सारे रूट स्टॉक हैं, बहुत फेमस रूट स्टॉक हैं, ये बहुत पूछे जाते हैं, जिसमें कोल्ट हुआ आपका और मजार्ड हुआ, महलाब हुआ, ये सब बहुत पूछे जाने वाले रूट स्टॉक हैं जो सीधे सीधे आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? यहाँ तक किसी को कोई समस्या? चलिए अगर यहाँ तक कोई समस्या है तो बताइए, बाकी आगे चलते हैं, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, आ, अगली स्लाइड देखते हैं। कह रहा है कि propagation of seedling root stock, क्या propagation of seedling root stock, seedling root stock के बारे में अब हम प्रोपोगेशन की बात करेंगे। कह रहा है कि seeds of Paja do not required chilling treatment to break dormancy. कह रहा है जो पाजा रूट स्टॉक था उसके जो सीड्स होते हैं उनको डॉर्मेंसी, उनको चिलिंग रिक्वायरमेंट की आवश्यकता नहीं होती है। किसकी? चिलिंग रिक्वायरमेंट की आवश्यकता नहीं होती है डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के लिए। किसको? डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के लिए। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर हैं बच्चे? चलिए आगे चलते हैं। कह रहा it has now been discouraged as a root stock due to delayed incompatibility. कह रहा डिलेड इनकम्पैटिबिलिटी की वजह से ये क्या हो रहा है, डिस्करेज्ड हो रहा है। कैसा हो रहा है? डिस्करेज्ड हो रहा है। Although most of the earlier plantation exist on Paja root stock only. ये कह रहा है कि पहले जितनी भी पुरानी प्लांटेशन है वो सब पाजा रूट स्टॉक्स पे ही प्लांट किए गए थे, लेकिन अब क्या है कि अब इसमें डिलेड इनकम्पैटिबिलिटी की समस्या आ रही है, जिसकी वजह से अब हम पाजा को यानी कि पाजा रूट स्टॉक को as a root stock grow नहीं करते हैं। ठीक है, क्या कह रहा, as a root stock grow नहीं करते हैं। तो अब जब हम पाजा को नहीं करते हैं तो हमें उसका कुछ ना कुछ सब्सटीट्यूट चाहिए, यानी कि हमें उसकी जगह कोई दूसरा लाना पड़ेगा। तो दूसरा क्या है, कह रहा seeds of Mahaleb and Mazard required stratification before sowing. Stratification आपको पता है, मैंने आपको समझाया था कि स्ट्रेटिफिकेशन जिसमें टी शब्द आ जाए, क्या जिसमें टी शब्द आ जाए उस टी का मतलब होता है टेम्परेचर, और टेम्परेचर कौन सा, लो टेम्परेचर। तो जो महलाब और मजार्ड के सीड हैं इनको लो टेम्परेचर चाहिए ग्रो करने के लिए। किसको? लो टेम्परेचर चाहिए ग्रो करने को। वेरी गुड इवनिंग कीर्ति। चलिए ठीक है, तो क्या चाहिए इनको? चाहिए लो टेम्परेचर। यहां तक चीजें सही है, ठीक है। क्या चाहिए? स्ट्रेटिफिकेशन जब आ जाएगा, यानी कि डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के लिए, किसको? डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के लिए पाजा रूट स्टॉक किस मेथड से करते हैं? क्या भैया किस मेथड से करते हैं? पाजा रूट स्टॉक का जो प्रोपोगेशन है वो हम लोग सीड से करते हैं। किससे करते हैं? पाजा का जो प्रोपोगेशन है वो हम लोग सीड से करते हैं। क्यों? क्योंकि पाजा को चिलिंग रिक्वायरमेंट, चिलिंग रिक्वायरमेंट नहीं चाहिए होती है डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के लिए। लेकिन जो आपका महलेब है और मजार्ड है इनको चाहिए स्ट्रेटिफिकेशन, यानी कि इनको लो टेम्परेचर चाहिए, तब जाके ये डॉर्मेंसी अपनी ब्रेक करेंगे। जब डॉर्मेंसी ब्रेक होगी तो डॉर्मेंसी ब्रेक होने के बाद तब इनमें जर्मिनेशन स्टार्ट होगा। इसीलिए इनको स्ट्रेटिफिकेशन चाहिए कब? सोइंग से पहले। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर है बच्चे? चलिए, कह रहा seeds are soaked in 500 ppm of GA3। कह रहा या तो स्ट्रेटिफिकेशन करो, नहीं तो फिर क्या करो, इनको GA3 के सोल्यूशन में 500 ppm में सोक करो। कितनी देर के लिए? 24 घंटे के लिए। Then they are stratified by placing between the layers of sand in a cool place at a 2 to 4 degree centigrade for 80 to 120 days for Mahalab. कह रहा है कि इनको GA3 में सोक करो। GA3 में सोक करने के बाद इनको क्या करो, सैंड के बीच में रखो। कितने टेम्परेचर पर? 2 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर रखो। कितने दिन के लिए? 80 से 120 दिन के लिए। ये कंडीशंस जो लागू होगी वो किसके लिए? वो महलाब के लिए लागू होगी। ठीक है, मैंने अभी बताया कि स्ट्रेटिफिकेशन में लो टेम्परेचर पर रखते हैं, वही स्ट्रेटिफिकेशन की सारी प्रोसेस यहाँ पे नीचे लिखी है कि कैसे कैसे स्ट्रेटिफिकेशन हम कर रहे हैं। GA3 में सोक किया, उसके बाद हमने उसको सैंड के बीच में रखा, माइनस, माइनस कह रहा हूँ, लो टेम्परेचर पे रखा। कितना लो टेम्परेचर? 2 डिग्री से लेके चार पाँच डिग्री तक, 2 से लेके 4 डिग्री तक हमने उसको उसमें रखा। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर है बच्चे? चलिए, ये हमने सीडलिंग रूट स्टॉक के प्रोपोगेशन की बात की थी कि जो आपका पाजा था वो सीड से प्रोपोगेट होगा और जो महलाब और मजार्ड है ये सीड से ही होंगे, लेकिन बिना स्ट्रेटिफिकेशन के नहीं होंगे। बोलो यहां तक क्लियर है? चलिए यहां तक क्लियर है बच्चे? जल्दी से कमेंट करके बताओ कि यहां तक क्लियर है। अब प्लांटिंग एंड प्लांटिंग डेंसिटी की बात करेंगे। किसकी? प्लांटिंग और प्लांटिंग डेंसिटी की बात करेंगे। ठीक है, चलिए, कह रहा है in India cherry cultivation is confined to hilly areas on slopy land. कह रहा है इंडिया में जो cherry की कल्टीवेशन होती है मोस्टली कहाँ पे होती है? स्लोपी लैंड्स पे होती है। कह रहा so the planting is done on contour और टेरेस सिस्टम।
तो जब हम पहाड़ों पे प्लांटिंग कर ही रहे हैं, क्या जब हम पहाड़ों पे प्लांटिंग कर रहे हैं तो हम नॉर्मल मेथड का यूज़ कर नहीं पाएंगे। हम क्या करेंगे, हम कंटूर प्लांटिंग करेंगे या टेरेस सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, कह रहा however in valley areas square system of layout is recommended for the establishment of an orchard. कह रहा है कि जो घाटी वाला क्षेत्र है, कौन सा घाटी वाला जो क्षेत्र है, यानी कि जहां पे थोड़ी बहुत जगह होती है, इधर पहाड़ इधर पहाड़, दो पहाड़ के बीच में क्या होती है, घाटी जो होती है, इस घाटी वाले एरिया में कह रहा है कि हम स्क्वायर सिस्टम का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इतनी बात समझ में आई, यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा। कह रहा था planting distance depend upon the soil fertility and the root stock. कह रहा है कि जो प्लांटिंग डेंसिटी है, यानी कि पौधे कितने पास-पास लगेंगे, कितने दूर-दूर लगेंगे, ये निर्भर करता है या तो मृदा की फर्टिलिटी पे या फिर निर्भर करता है कि हम कौन सा रूट स्टॉक इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है बच्चे, आगे चलते हैं। कह रहा है स्पेसिंग ऑफ छः गुणा छः मीटर, कितनी स्पेसिंग चाहिए? तो जो स्पेसिंग चाहिए वो छः गुणा छः मीटर की चाहिए। Is recommended for the plant raised on seedling root stock in Himachal Pradesh. कह रहा है कि जो हिमाचल प्रदेश वाला रीजन है वहां पे जो root stock seedling root stocks पर ग्रो कराए जाते हैं, उनके लिए जो स्पेसिंग चाहिए वो सिक्स इंटू सिक्स मीटर की चाहिए। कितनी? सिक्स इंटू सिक्स मीटर की स्पेसिंग चाहिए। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर हैं बच्चे? चलिए यहां तक क्लियर है तो अब हम बात करते हैं पॉलिनेशन की। किसकी? अब हम बात करते हैं पॉलिनेशन की। ठीक है, किसकी बात करते हैं? पॉलिनेशन की बात करते हैं। कह रहा since most of the cherry varieties are self incompatible, कह रहा ज्यादातर जो cherry की वैरायटी है, किसकी? ज्यादातर जो cherry की वैरायटी है वो कैसी है? वो आपकी सेल्फ इनकम्पैटिबल होती है। सेल्फ इनकम्पैटिबल का मतलब मैं आपको बहुत बार बता चुका हूं कि क्या होता है, ऐसा मेल जो अपने फीमेल फ्लावर को यानी कि फीमेल पार्ट को फर्टाइल करने में क्या ना हो, कंपैटिबल ना हो, वो होता है इनकम्पैटिबिलिटी। ठीक है, एक ही फ्लावर पे, एक ही प्लांट्स के, ठीक है, दूसरे प्लांट, प्लांट्स में जाएगा तो कंपैटिबल हो जाएगा। कह रहा as well as cross incompatible, therefore compatibility of varieties is required for cross pollination. कह रहा है कि जब इसमें इनकम्पैटिबिलिटी पाई जाती है, तो जब इनकम्पैटिबिलिटी है तो हमें कोई ना कोई दूसरा चाहिए पॉलिनाइजर जो क्या कर सके, जो वहां पे पॉलिनेशन करा सके। ठीक है, तो ऐसे केस में क्रॉस पॉलिनेशन आपका बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि आपस में ही पॉलिनेशन हो नहीं रहा है, तो कोई दूसरा चाहिए जो क्या कराएगा, जहां पे क्रॉस होगा, और जब क्रॉस होगा तो क्रॉस पॉलिनेशन आपका बढ़ जाएगा, तो क्रॉस पॉलिनेशन यहाँ पे होगा। फिर आगे कह रहा है the varieties which have the same sterility alleles if planted together Will not set fruit and require at least one other variety having different sterility alleles for better fruit set. कह रहा है कि अगर मान लो ये समस्या है और आपने सेम वैरायटी प्लांट कर दी पूरे फील्ड में, तो क्या होगा, तो वहाँ पे फ्रूट सेटिंग की समस्या आ जाएगी। क्या आ जाएगी? फ्रूट सेटिंग की समस्या आ जाएगी, यानी कि फल क्या होंगे, फल आपके नहीं लगेंगे। ठीक है, फल आपके लगेंगे नहीं जब दोनों ऑर्चर्ड में, यानी कि आपके पूरे ऑर्चर्ड में, पूरे बाग में क्या हो जाएगा, पूरे बाग में एक ही वैरायटी का पौधा लगेगा और तो वहाँ पे क्या है, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी पाई जाती है। तो अब क्रॉस पॉलिनेशन होगा नहीं, यानी कि परा वो क्या बोलते हैं, पर परागण होगा नहीं, ठीक है, फर्टिलाइजेशन निषेचन होगा नहीं, तो निषेचन नहीं होगा तो फल नहीं बनेंगे। जब फल नहीं बनेंगे तो हमें वहाँ पे दूसरी वैरायटी को लगाना पड़ेगा। तो कह रहा है the universal donor varieties like Stella, Vista, Vic, Vic, Seneca and Vega, ये कुछ वैरायटी हैं। कौन सी? स्टेला, विस्टा, विक, सेनेका और वेगा, ये कुछ वैरायटी हैं। ये वैरायटी आपकी वहाँ पे काम करेंगी, आपको as a pollinizer, as a donor variety के तौर पर आप इनको वहाँ पर उगा सकते हैं। ठीक है, चलिए रमेश कुमार कह रहे हैं लैंग्वेज इन हिंदी प्लीज़। बच्चा हिंदी में बोल रहे हैं, कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनकी हिंदी बोलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। ठीक है, अब जैसे कहेंगे सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, तो इसकी हिंदी बोलना थोड़ा सा मुश्किल होगा, आपको भी शायद कहो हिंदी ना समझ में आए, हमको भी कहो ना समझ में आए। ठीक है, तो थोड़ी सी हिंदी, कुछ शब्द हैं जिनकी हिंदी मुश्किल होती है, बाकी हम आपको कोशिश करेंगे कि सारी चीज़ें हिंदी में ही बताएं। ठीक है बच्चे, चलिए यहाँ तक समझ में आ गया। कौन सी वैरायटी? तो कह रहा डोनर वैरायटीज जो हैं वो स्टेला, विस्टा, विक, सेनेका और वेगा, ये वैरायटी हैं जो हम किसमें एज ए डोनर के तौर पर या एज ए पॉलिनाइजर के तौर पर हम इनको वहाँ पे उगा सकते हैं। उसके बाद कह रहा है are good cherries as a pollinizer to planted with any variety to get good fruit set provided their flowering period overlaps. वही जो मैंने आपको बताया कि ये वो वैरायटी हैं जिनको आप अपने ऑर्चर्ड में, अपने बाग में लगा सकते हो, जिससे क्या होगा, जिससे बढ़िया निषेचन होगा और फिर जो उत्पादन है वो भी आपका कैसा होगा, बहुत अच्छा होगा। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे। चलिए यहाँ तक अगर क्लियर हैं तो अब बात करते हैं ट्रेनिंग की। किसकी? अब बात करते हैं ट्रेनिंग की। तो कह रहा cherry trees are trained to modified leader system. कह रहा जो cherry के पेड़ होते हैं या cherry के जो फ्रूट है, cherry है, वो आपका मॉडिफाइड लीडर सिस्टम पे क्या किया जाता है, मॉडिफाइड लीडर सिस्टम पे ट्रेंड किया जाता है।
कैसे करते हैं ये हम आपको बता चुके हैं, चलिए फिर डिस्कस करते हैं। कह रहा plants are headed back at about 60 to 80 centimetre at the time of planting. कह रहा जब प्लांट्स ग्रो कर रहा था 60 से 80 सेंटीमीटर का ऊपर हुआ, इसका 60 से 80 सेंटीमीटर का जैसे प्लांट्स की हाइट हुई वैसे इसका ऊपर का हेड काट देते हैं और साइड वाली ब्रांचेस को ग्रो कराते हैं। ठीक है, क्या करते हैं, साइड वाली ब्रांचेस को ग्रो कराते हैं। The central leader is retained 3 to 5 centimetre wide angle branches 20 to 25 centimetre apart separately. कह रहा है कि जैसे हुआ 3 से 4 साल तक हमने क्या किया, इसको ग्रो कराया। ठीक है, उसके बाद हमने इसका हेड बैक कर दिया। हेड बैक करने के बाद साइड वाली ब्रांचेस को हमने ग्रो कराना स्टार्ट कर दिया। क्या, साइड वाली ब्रांचेस को हमने ग्रो कराना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, चलिए ऐसे हम करते हैं। जो मॉडिफाइड लीडर सिस्टम है ये सेंट्रल सिस्टम और ओपन सेंटर सिस्टम दोनों से मिला के बना होता है, इसलिए इसमें दोनों के गुण रखे जाते हैं। क्या, दोनों के जो अच्छे पार्ट्स होते हैं वो हम यहाँ पे यूज करते हैं। कह रहा है around the tree selected first dormant pruning. कह रहा है, चलिए ये हमने आपको बताया कि कैसे ट्रेनिंग सिस्टम करते हैं। और उसके बाद कह रहा है कि कह रहा wide angle branches 20 to 25 centimetre apart sparsely around the tree are selected in first dormant pruning. कह रहा है कि जब फर्स्ट डॉर्मेंट प्रूनिंग करते हैं उसी टाइम पर हम ये वाली जो ब्रांचेस हैं उन वाली ब्रांचेस का हम सिलेक्शन कर लेते हैं कि कौन सी ब्रांच को हमको ग्रो कराना है, कौन सी ब्रांच को हमको हटाना होता है। यानी कि ट्रेनिंग में हम डिसाइड करते हैं कि हमें पौधे की कौन कौन सी ब्रांचेस को ग्रो कराना है जिससे हमारा पौधा क्या हो, बहुत अच्छा स्ट्रक्चर बनाए, यानी कि बहुत अच्छा देखने में लगे और मजबूत हो। आगे बात करते हैं प्रूनिंग की। किसकी प्रूनिंग की बात करते हैं। कह रहा है cherry plants require more corrective pruning rather than too much heading back of the branches. कह रहा है कि ये करेक्टिव प्रूनिंग चाहता है। कैसा, बहुत ज़्यादा प्रूनिंग की आवश्यकता नहीं है, बहुत ज़्यादा हेडिंग बैक की आवश्यकता नहीं है। प्रूनिंग कैसी होनी चाहिए, प्रूनिंग अच्छी होनी चाहिए, भले ही कम होनी चाहिए। कह रहा है the bearing tree needs some pruning to keep the centre of the tree open. कह रहा है कि जो पेड़ का सेंटर पोर्शन है, इस सेंटर पोर्शन को ओपन रखने के लिए थोड़ी बहुत प्रूनिंग की आवश्यकता होती है। किसकी, थोड़ी बहुत प्रूनिंग की आवश्यकता होती है। ठीक है बच्चे, यहां तक चीजें क्लियर है। उसके बाद कह रहा है the top is kept fairly low to generate new growth. कह रहा है कि जो टॉप है उसको क्या करते हैं, उसको थोड़ा सा छांट देते हैं या उसको काट देते हैं। किसके लिए, जो आपकी नई ग्रोथ वहां पे डेवलप हो सके। क्या हो सके, वहां पे नई ग्रोथ आपकी डेवलप हो सके। उसके बाद कह रहा है pruning is restricted to eliminating the dead disease and intercrossing branches. आपको मालूम है कि प्रूनिंग में क्या करते हैं। प्रूनिंग में आपको मालूम है कि प्रूनिंग में जो डिजीज डैमेज और डाउनवर्ड ब्रांचेस हैं या इंटरमिंगलिंग ब्रांचेस हैं वो सब हम क्या करते हैं, हटा देते हैं। ठीक है, तो वो भी हम यहाँ पे हटा देंगे। उसके बाद कह रहा fruits are borne laterally on spur. कह रहा है कि जो cherry के फल होते हैं या cherry के जो फ्रूट्स होते हैं वो किस पे आते हैं, वो इस पर पे आते हैं और इस पर आपका एक साल पुराना सूट होता है। क्या होता है, इस पर आपका एक साल पुराना सूट होता है। देखो लिखा है इस पर of one year old shoot, तो इस पर आपका एक साल पुराना सूट होता है, उस पर cherry के फ्रूट आते हैं। The average productivity life of fruiting spur is 10 से 12 साल। देखो मोस्ट ऑफ द केसेस में जो प्रोडक्टिविटी होती है इस पर की वो आपकी कितनी होती है, वो आपकी 4 से 5 साल होती है। लेकिन जो cherry के फ्रूट्स हैं इनमें जो इस पर की प्रोडक्टिविटी है, यानी कि इस पर कितने साल तक फल देंगे, वो आपके 10 से 12 साल तक देखते हैं। तो requiring less spur renewal pruning, तो जब इतने साल तक एक स्पर आपका प्रूनिंग दे रहा है तो हमें उसको काटने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसीलिए हम जो cherry है उसमें बहुत ज़्यादा प्रूनिंग नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि आपका इस पर कम काफ़ी लंबे साल तक क्या है, काफ़ी लंबे साल तक वो फ्रूट्स देता रहता है। तो जब ये फ्रूट देना बंद कर देता है तब हम इसको क्या करते हैं, तब हम इसकी धीरे धीरे इसकी कटिंग करते हैं या इसकी प्रूनिंग करते हैं। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, इतनी बात आपको समझ में आ गई। आगे चलते हैं, बात करते हैं फ्रूट क्रैकिंग की। किसकी? फ्रूट क्रैकिंग की बात करते हैं। कह रहा fruit cracking is a serious problem in cherry which cause 50 to 80 percent loss. कह रहा है कि cherry में जो फल फटने की समस्या है, क्या जो हमारे फल फट जाते हैं वो फल फटने की जो समस्या होती है वो एक काफ़ी गंभीर समस्या है और लगभग 50 से 80 परसेंट तक नुकसान होता है। कितना? 50 से 80 परसेंट तक नुकसान होता है। कह रहा sweet cherry cultivars differ in susceptibility in cracking because of difference in the rate of water absorption and capacity for expansion of the peripheral tissue to accommodate the increased fruit volume that result when water is absorbed. कह रहा है कि क्या होता है, जो स्वीट टाइप की cherry कल्टीवर स्पीसीज हैं, यानी कि जो प्रूनस एवियम है, कौन सा प्रूनस एवियम जो है वो क्या करता है, उसमें क्या होता है, वाटर एब्जॉर्प्शन का जो रेट है, यानी कि पानी को जो अपने अंदर एब्जॉर्ब करने का जो रेट है वो कैसा होता है, वो थोड़ा सा डिफर होता है और वैरायटीज़ के अलावा, अलग अलग वैरायटीज़ में अलग अलग होता है। तो जो वाटर एब्जॉर्ब करने का रेट होता है उसके हिसाब से भी डिपेंड करता है आपकी फ्रूट क्रैकिंग। कैसे? जब मान लो आपके रूट जोन पे, cherry के फ्रूट के रूट जोन पे पानी ज़्यादा है तो पानी क्या करेगा, प्लांट्स उसको ज़्यादा अपटेक करेगा और फ्रूट में जाएगा। तो जो इसकी स्किन होती है, क्या जो इसकी स्किन है यानी कि जो पेरीफेरल टिश्यूज होते हैं वो क्या होते हैं, वो उतने जल्दी इंक्रीज नहीं हो पाते हैं। क्या होते हैं, जैसे वाटर एब्जॉर्ब हुआ तो जो पेरीफेरल टिश्यूज हैं वो वो उतना जल्दी एक्सपेंड नहीं कर पाते हैं, यानी कि फैल नहीं पाते हैं। तो जब टिश्यू फैलेगा नहीं तो क्या होगा, वो वहाँ से फट जाएगा। तो इसलिए फ्रूट क्रैकिंग की समस्या आपके cherry में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। अब आगे चलते हैं, बात करते हैं हार्वेस्टिंग और यील्ड की। किसकी? हार्वेस्टिंग और यील्ड की बात करते हैं। कह रहा the yield and quantity of cherry is appreciable affected by the stage of maturity at which fruit are harvested. कह रहा है कि ये आपका क्या है, ये जो क्वालिटी है, जो मैच्योरिटी है वो अलग-अलग होती है और किस पे हम लोग हार्वेस्ट करते हैं। आगे बात करते हैं, कह रहा early picking result in flat fruit fruit with less yield as cherry usually develop rapidly in the last few days before maturity is reach. कह रहा है कि अगर आप जल्दी हार्वेस्ट कर लेंगे, क्या कर लेंगे, अगर आप जल्दी हार्वेस्ट कर लेंगे, अर्ली हार्वेस्टिंग कर लेंगे। स्वाति पूछ रही है इस पर क्या है, इस पर बच्चा ये जब आप जैसे टेम्परेट फ्रूट्स आपने शायद नहीं देखे होंगे, अगर आपने टेम्परेट फ्रूट्स देखे होते तो जो ब्रांच होती है टेम्परेट फ्रूट्स की, उस ब्रांच पे एक छोटी सी ग्रोथ आती है। क्या आती है? एक छोटी सी ग्रोथ आती है, इसको इस पर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इस पर बोलते हैं। और ये एक साल पुराना सूट होता है, वन ईयर ओल्ड सूट होता है। और इस सूट पे क्या होते हैं, ना तो लीव्स होती हैं ना ही कुछ होता है। इसी सूट पे आपका क्या होता है, इसी सूट पे आपका फ्रूट डेवलप होता है। क्या होता है? फ्रूट डेवलप होता है। और यही जो है इसी को स्पर कहते हैं। ठीक है बच्चे, चलिए कह रहा है कि अर्ली पिकिंग, अगर हम हार्वेस्ट क्या कर लेते हैं, और अगर हम चलिए कह रहा है कि अगर हम अर्ली पिकिंग कर लेते हैं तो क्या होंगे, जो हमारे फ्रूट होंगे वो कैसे हो जाएंगे, फ्लैट हो जाएंगे, और जो उत्पादन है वो हमारा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर हम अर्ली पिकिंग करेंगे cherry में तो हमारे फ्रूट जो है फ्लैट हो जाएंगे और जो उत्पादन है वो कम हो जाएगा। कह रहा है कि harvesting of over ripe fruits result in loss of weight, volume and quality. देखो क्या है कि ना तो हम जल्दी हार्वेस्ट कर सकते हैं cherry के केस में और ना ही हम फ्रूट को ओवर राइप होने दे सकते हैं। अगर हम फ्रूट को ओवर राइप होने देंगे तो उसकी क्वालिटी जो है वो ख़राब हो जाएगी, वेट कम हो जाएगा और उसका जो वॉल्यूम है यानी कि वो कम हो जाएगा। Colour development, TSS, flavour are the best standard for judging the optimum time of harvest.
कह रहा है कि कौन सा टाइम बढ़िया होगा, वो कैसे हम नापेंगे, तो फ्रूट का कलर वो बताएगा, टीएसएस बताएगा और उसका फ्लेवर बताएगा कि हमारा फ्रूट मैच्योरिटी पर पहुँच गया है या नहीं पहुँच गया है। चलिए उसके बाद कह रहा fresh fruits are picked with stem when the surface colour change from green to red. कैसा? जैसे ही आपका कलर ग्रीन से रेड की तरफ चेंज होगा, कैसे? जैसे ही ग्रीन से रेड की तरफ चेंज होगा, क्या कर सकते हैं आप? फ्रूट को हार्वेस्ट कर सकते हैं। कह रहा fruits are packed in boxes lined with paper. क्या कह रहा? फ्रूट्स को हम बॉक्सेस में लाइन करते हैं, क्या करते हैं और किसमें? विद पेपर, यानी कि पेपर के साथ। फिर कह रहा generally 1 kilogram carbo cardboard boxes are use for packaging nowadays. Cardboard box आप समझ रहे हो, जो किसका? लकड़ी का बना होता है, ठीक है, किसका? पतली सी लकड़ी का जो बना होता है कार्डबोर्ड बॉक्स, उस कार्डबोर्ड बॉक्स में क्या करते हैं? पैकेज करते हैं, यानी कि यूज करते हैं। कल क्लास नहीं हुई सर, बच्चा कल यूट्यूब का सर्वर में प्रॉब्लम आ गई थी। किसमें? यूट्यूब का सर्वर डाउन हो गया था, जिसकी वजह से आपकी जो क्लास है वो लाइव स्ट्रीमिंग हो नहीं पा रही थी। तो उस समय जितनी भी क्लासेस थी वो सारी सस्पेंड कर दी गई थी टेक्निकल एरर की वजह से। इस वजह से आपकी क्लास कल नहीं हो पाई थी। हम तो चाहते थे कि आपकी क्लास हो, लेकिन समस्या हो गई सर्वर में, जिसकी वजह से हम लोग लाइव आ नहीं पाए, ठीक है। इसीलिए वो कल की क्लास जो होनी थी वो आज हुई है, ठीक है बच्चे। चलिए, तो कार्डबोर्ड के बॉक्सेस में हम लोग इनको क्या करते हैं, रखते हैं। और 1 किलो के साइज़ का जो होता है, क्योंकि फ्रूट इसका छोटा होता है और ये आपका सफिशिएंट रहता है। कार्डबोर्ड वाला जो बॉक्स है पूछ लिया जाता है। देखो हाँ, यहाँ से ध्यान रखना, आप ध्यान ये रखना है कि आजकल पूछ लेते हैं कि cherry की जो पैकेजिंग है वो किस में करते हैं, किस बॉक्स में करते हैं। तो आप बताओगे कार्डबोर्ड का जो बॉक्स होता है उस बॉक्स में cherry की पैकेजिंग करते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी क्लास। और देखो जिन बच्चों ने, जो बच्चे नए जुड़े हैं हमारे साथ, अगर उन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और साथ-साथ शेयर भी करते जाएं। उसके बाद एक इन्फॉर्मेशन, adda247 का मोबाइल ऐप है। अगर आप मोबाइल ऐप डाउनलोड करते हैं तो यहाँ पे आपको एग्रीकल्चर का सेक्शन मिलेगा। ये ऐप एग्रीकल्चर के सेक्शन में जाके यहाँ पे आप डेली क्विज दे सकते हैं। क्या कर सकते हैं? डेली क्विज आप दे सकते हैं।
सर मीनाक्षी मैम की क्लास क्यों नहीं हो रही है? बच्चा मीनाक्षी मैम अभी थोड़ा सा छुट्टी पे हैं, क्या उनको कुछ समस्या है, अभी वो छुट्टी पे हैं, शायद कल या परसों से कंटिन्यू करेंगी वो अपनी क्लास, ठीक है। परेशान मत हो, उनकी क्लास कंटिन्यू होगी, बहुत जल्दी कंटिन्यू होगी, ठीक है। चलिए, बाकी आप लोगों ने क्लास देखी होगी, सारी क्लासेस हैं। अगर आपको बच्चों क्लास अच्छी लग रही हो तो आप लोग ज़रूर इस सेशन को शेयर करिए, एक बार लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। बाकी ये आपके कंप्लीट वीडियो कोर्सेस हैं, क्या ये आपके वीडियो कोर्सेस हैं, और इसके साथ साथ एक वीडियो कोर्स और है जो है एग्रीकल्चर महापैक का। Sir FCI AGM notification release और नॉट? देखो बच्चा, जो आपका वीडियो आपने देखा होगा, हमें लगता है शायद आपने वीडियो देखा है, तो बच्चा जो उस पर बताया गया है कि आपका जो एफसीआई एजीएम का नोटिफिकेशन है, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, वो बहुत जल्द आने वाला है, ठीक है। अभी रिलीज़ नहीं हुआ है, हमको आ, कुछ पता चला है कहीं से, बहुत आ, मतलब क्या बोलें आपसे, एकदम पक्की खबर जैसे है ना, बिल्कुल पक्की खबर है कि वो आपका बहुत जल्द रिलीज़ होने वाला है। तो इसलिए हमने उस पर वीडियो बनाया था ताकि जो बच्चे तैयारी करना चाह रहे हैं वो अपनी पहले से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें, ठीक है। सर यूपी कैटेट के लिए टेस्ट बुक बता दीजिए। टेस्ट बुक बच्चा आप बेसिक जो बुक्स आती हैं एग्रीकल्चर की वो आप पढ़िए, जैसे आपकी है अरुण कात्यायन और आपकी नेमराज सुंडा जो काफ़ी फेमस बुक्स हैं, हर बच्चे को पता है, पहले आप उनसे बेसिक अपना क्लियर कर लीजिए, ठीक है। सर फ्लावर क्रॉप्स, पहले फ्रूट्स कंप्लीट होगा, फिर वेजिटेबल कंप्लीट होगा, फिर फ्लावर भी कंप्लीट होगा, सारी चीज़ें हम धीरे धीरे करके आगे चलेंगे, ठीक है। चलिए फ्लावर क्रॉप्स भी कराई जाएंगी, बस आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को शेयर करते रहिए और भी बच्चों को जोड़ते रहिए, ताकि जो है, ताकि जैसे आप यहाँ पे जब व्यूज़ बढ़ेंगे ना, जब और भी लोग हमारे साथ जुड़ेंगे तो हमारी भी एनर्जी बढ़ेगी और क्या होगा, आपको भी पढ़ने में मज़ा आएगा। तो आप लोग सेशन को शेयर करते रहिए, जितने और लोग जुड़ेंगे उतना ही पढ़ाने में हमको और मज़ा आने वाला है, ठीक है। तो आप लोग इसको बस शेयर करते रहिए अपने दोस्तों के साथ, अपने कॉलेज में जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो एग्रीकल्चर से हैं, उनको सबको जोड़ते रहिए, ठीक है। किसी को कोई और डाउट हो तो जल्दी से कमेंट करो। चलिए ठीक है, ये हमारे वीडियो कोर्सेस हैं, अगर जो भी परचेज करना चाहता है वाई चार सौ तैंतालीस कोड का इस्तेमाल करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हैं, ठीक है। चलिए, किसी को कोई क्वेरीज हो तो आप अभी पूछ लीजिए।
नौ बजे वाली जो क्लास है, हीना मैम की जो नौ बजे वाली क्लास है वो आपकी क्लास चलेगी, ठीक है, उसमें आप लोग जरूर आइए। मीनाक्षी मैम की क्लास नहीं हो रही है, कोई बात नहीं, हीना मैम की जो क्लास है वो नौ बजे होगी, आप लोग जरूर जुड़िएगा उसमें। और दूसरी बात, जो बच्चे यहाँ पे आते हैं, जो बच्चे हमारे साथ यहाँ पे जुड़े हैं, मैं उनको बता दूं कि ग्यारह बजे, कितना, ग्यारह बजे सुबह मॉर्निंग में ग्यारह बजे हम लोग एमसीक्यूज़ का करवाते हैं। एमसीक्यूज़ की रैपिड फायर सीरीज़, कौन सी रैपिड फायर सीरीज़ चलाते हैं, एमसीक्यू की रैपिड फायर सीरीज़ चलाते हैं, तो आप लोग वहां पे जुड़ सकते हैं। horticulture की एमसीक्यूज़ हम लोग यहाँ पे करते हैं, ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं, उसके बाद आप लोग वहाँ पे जुड़ सकते हैं हमारे साथ। जुड़ने के बाद आप वहाँ पे एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप चाहे यूपी कैटेट की तैयारी कर रहे हो या आप एमएससी की किसी भी स्टेट की तैयारी कर रहे हो, आप वहाँ पे हमारे साथ जुड़ के एमसीक्यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी क्लास, और कल हम लोग फिर मिलेंगे सुबह, सबसे पहले मिलेंगे ग्यारह बजे अपनी रैपिड फायर सेशन के साथ, तो आप लोग वहां पे जुड़ना ना भूलें, सब लोग जुड़ें, ठीक है। चलिए, तो जय हिंद, मिलते हैं कल नेक्स्ट टाइम।